ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको पूर्णमासी का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। अगर पूर्णमासी के दिन आप ये उपाय करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आज मैं आपको पांच ऐसे उपाय बताऊंगा, इनके करने से आपके पुत्र धन की मनोकामना पूरी होगी। पूर्णमासी का जो दिन होता है यह बहुत बड़ा दिन होता है। देखो, पूर्णमासी के दिन भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है, सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है और साथ ही भगवान शिव का पूजन किया जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, गंगाजल जल में डाल करके स्नान करें। उसके बाद में लड्डू गोपाल जी को स्नान कराना है। लड्डू गोपाल जी की जो मूर्ति होती है उनको आपको स्नान कराना है। तो स्नान कैसे कराना है, गंगा जल से स्नान नहीं कराना, सादा जल से भगवान को स्नान कराना है। और स्नान कराते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस प्रकार से उच्चारण करते जाएंगे। फिर गाय के दूध से भगवान को स्नान कराना है। स्नान कराने के बाद में जो स्नान का जल है वह आपको थोड़ा थोड़ा पी लेना है, घर में डाल देना है। बाकी बचा हुआ पहले आधा निकाल दें और वह तुलसी में डालेंगे। देखो, भगवान कृष्ण के स्नान का जो जल होता है, लड्डू गोपाल जी के स्नान का जो जल होता है, सालग्राम जी के स्नान का जो जल होता है, अगर तुलसी माता को समर्पित कर दिया जाए, समझ लीजिए कि आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी हो गई। जो भी आपके मन में चाहे बोल करके डाल दीजिए। माता तुलसी बड़ी प्रसन्न होती हैं और प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। उसके बाद में आपको क्या करना है, तुलसी के पांच पत्ते लेने हैं, हाथ में पकड़ लेने हैं और भगवान के सामने खड़े हो जाना है। ध्यान देना, पहले आपने स्नान कराया, फिर स्नान का जल है वो आधा निकाल के रख दिया पीने के लिए, घर में छिड़कने के लिए, आधा तुलसी में डाल दिया और तुलसी के पांच पत्ते आप ले लेंगे इच्छा बोल करके, हाथ में लेकर के खड़े हो जाएंगे भगवान के सामने और भगवान से प्रार्थना करेंगे, प्रभु मुझे इस यानी संतान प्राप्ति का है या धन प्राप्ति का है, यह वरदान दीजिए, मैं इस लायक हो सकूं कि मेरी हर इच्छा पूरी हो, आप मुझे वरदान दीजिए और ये तुलसी पत्र आपको मैं समर्पित कर रहा हूं। ऐसा कह करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः ग्यारह बार बोल करके और पांच तुलसी के पत्ते भगवान को समर्पित कर देने हैं। जैसे जैसे मैं बता रहा हूं वैसे ही आपको करना है। उसके बाद में दो केले के फल भगवान कृष्ण को समर्पित कर देने हैं। और भगवान के सामने वहीं बैठ जाना है और आपको संकल्प करने के बाद में भगवान सामने दीपक जला देंगे, तुलसी पत्र और केले का फल अर्पण करना है। फिर आपको क्या करना है, सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करना है और तुलसी की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः एक माला जाप कम से कम करना, ज्यादा भी आप कर सकते हैं, या फिर संतान गोपाल मंत्र की एक माला आप जाप करेंगे।
यह उपाय इतना करने के बाद में फिर आपको क्या करना है, फिर आपको गौशाला जाना है। दूसरा उपाय है गौशाला का। सीधा वहां से गौशाला जाना है और गौ माता को आपको जो भी प्रसाद आपके घर में बनाओ वो ले जाना है। साथ में थोड़ा सा गुड़ ले जाएंगे और एक केले का फल आप ले जाएंगे और गौ माता को खिला देने हैं। ये दूसरा उपाय हुआ। तीसरा उपाय आपको क्या करना है, गौशाला के बाद में फिर आपको पीपल वृक्ष के नीचे जाना है। देखो, अगर बड़ और पीपल इकट्ठे हों, कई मंदिर ऐसे होते हैं, कई स्थान ऐसे होते हैं जहाँ पर पूजा की जाती है, तो बड़ और पीपल एक इकट्ठे होते हैं, पास पास खड़े होते हैं। अगर ऐसा मिल जाता है तो समझ लीजिए आप बहुत भाग्यशाली हैं। नहीं तो आप बड़े हो या पीपल हो, उसके नीचे आपको दीपक जलाना है। दीपक जला देंगे, उसके बाद में अपनी इच्छा बोल करके आपको वहां पर सात परिक्रमा करनी है। प्रत्येक परिक्रमा पे जब आप परिक्रमा कर रहे हो तो प्रत्येक परिक्रमा पे कुछ ना कुछ वहां पर आपको मीठा चढ़ाना है। पीपल वृक्ष के नीचे या बड़ वृक्ष की आप कर रहे हैं। वैसे पूर्णमासी के दिन बड़ वृक्ष का विशेष महत्व होता है। दोस्तों, एक चीज का ध्यान रखेंगे, सुबह स्नान के बाद में पहले सूर्य देव को अर्घ आपको जरूर देना है। जब आप लड्डू गोपाल जी को स्नान करा रहे हो तो उससे ठीक पहले आपको सूर्य देव को अर्घ जरूर देना है। और ये नियम बना लीजिए कि प्रतिदिन आपको सूर्य देव को अर्घ देना ही देना है, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, तीन उपाय आप समझ में आ गए। चौथा उपाय देखो, पहला उपाय भगवान कृष्ण का पूजा का है, दूसरा तुलसी गौ माता की पूजा का, तीसरा पीपल का, चौथा उपाय है भगवान शिव की पूजा का। आपको क्या करना है, जब गौ माता की पूजा करके आ रहे हो तो वहां से थोड़ा सा दूध ले आना है। दूध ले आएंगे, अब उस दूध से आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। और इस दिन अगर धतूरे का फल मिल जाता है तो धतूरे के फल पर पीला चंदन लगा के और उस पर चावल रख करके भगवान शिव को समर्पित कर देना है। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूरी होगी। पांचवा उपाय है, शाम के समय भगवान के कृष्ण के सामने, तुलसी माता के सामने, भगवान शिव के सामने, घर के मेन दरवाजे पे भगवान गणेश जी के सामने पांच जगह दीपक आपको जलाने हैं और छठा दीपक आपको चंद्रदेव के नाम का जलाना है। दोस्तों, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वीडियो।